अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो मेरे व्यूवर्स की फरमाइश पे मैं बनाने वाली हूँ गुलबर्गा की तारी। और यहाँ पे मुझे आज कबाट भी साफ़ करना था और जो हमारे पहनने के कपड़े थे वो रखने थे और जो नहीं पहनते वो सारे कपड़े मुझे निकाल देने थे। तो आज मेरे सर पे बहुत सारा काम था। और हाँ, आज हम कल हमारी शादी की सालगिरह है, जैसे कि पाँच अक्टूबर को हमारी शादी की सालगिरह है और चार अक्टूबर की रात को हम लोगों ने केक को कटिंग किए थे। सारा काम करने के बाद यहाँ पर मैंने ली हूँ पौना किलो गोश्त। गोश्त को अच्छी तरह से साफ़ कर लेना और अच्छी तरह से धो लेना है। यहाँ पे मैंने बगैर हड्डी वाला गोश्त ली हूँ, अगर आपको हड्डी वाला पसंद है तो भी आप ले सकते हैं। इसके अंदर डाल दूंगी दो मीडियम साइज़ की प्याज। गाइस, ये वाली तहारी खाने में बहुत टेस्टी लगती है और बहुत ज़बरदस्त भी बनती है। उसी के साथ मैं यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के टमाटर डाल दूंगी। टमाटर को आप अपनी मर्जी के हिसाब से जैसे चाहे वैसे कटिंग कर सकते हैं। दो चम्मच भर के मैं इसमें लाल मिर्ची पाउडर डालूंगी। मैं ये वाले चम्मच से आपको बता रही हूँ। एक चम्मच मैं डालूंगी इसमें हल्दी पाउडर, और ये थोड़ी तीखी होगी ना, तीखी और खट्टी होगी तो खाने में मज़ा आता है। इसके अंदर डाल दूंगी एक चम्मच भर के गरम मसाला पाउडर। इसी के साथ में मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ नमक। तो नमक मैं एक चम्मच डाल रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालना। गाइस, काफ़ी दिनों से हम लोग पिंक वाला नमक खा रहे थे, मगर मेरे आसिफ और अशरफ को वो खाने में नमक डाल रही थी तो इन लोगों को मज़ा ही नहीं आ रहा था। दो चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट, एक मुट्ठी हरा धनिया और एक मुट्ठी पुदीना और पाँच से छः हरी मिर्चें भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। एक कटोरी दही हम फेंट के इसके अंदर डालेंगे, यानी बीस रुपये का दही का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। नॉर्मल मैं आप लोगों को बताती हूँ जो चीज़ें मैं डालती हूँ। इसके अंदर हम डाल देंगे तीन से चार चम्मच तेल, है ना। तेल जो आपको यूज़ करते हैं वो तेल का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद में हम इसे क्या कर देंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मिक्स करके इसे कम से कम पाँच से छः मिनट तक का हम ढक्कन रख के इसे पकाएंगे। हाँ, जैसे कि हमारी शादी की सालगिरह के बारे में मैं आप लोगों से बातें कर रही थी, तो हमारी शादी को कितने साल हो गए आसिफ?
तेईस साल।
तेईस साल हो गए हैं मेरी शादी को। अब तेईस साल मेरी शादी को हो गए हैं और आसिफ हमारी शादी के एक साल बाद ही हमें हो गया था, माशाअल्लाह, है ना। और माशाअल्लाह अभी हमारी शादी को तेईस साल हो गए, तो मेरा बेटा इतना बड़ा हो गया, मुझे बहुत खुशी होती है इस बात की। और यहाँ पर क्या मैं क्या कर दी, मैंने थोड़ा सा इसकी भुनाई कर ली, यानी दो से तीन मिनट, और उसके बाद में मैंने यहाँ पे लगा दी कुकर का ढक्कन, है ना। पहले मैंने इसे पाँच से छः मिनट पका ली, उसके बाद मैं ढक्कन खोल के इसकी भुनाई करके कुकर का ढक्कन लगा दी और तीन सीटी ले लेंगे। जब तक हमारा गोश्त वहाँ पे गल रहा है, यहाँ पे एक पतीले में मैंने छः से सात चम्मच तेल रखी हूँ। गर्म होने के बाद में इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज। प्याज को हमें हल्का हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है, एकदम गोल्डन ब्राउन कलर नहीं करना है, हल्का सा इसे ये कर लेना है, गोल्डन कर लेना है। एक चम्मच ज़ीरा डाल लेंगे, तीन से चार तेज पत्ते डाल लेंगे। इसमें जाएँगे साबुत के गरम मसाले, यानी चार से पाँच इलायची, चार से पाँच लौंग, चार से पाँच काली मिरी और चार से पाँच दालचीनी इसके अंदर ऐड करेंगे। और इसके अंदर कोई भी मसाले ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि हमने जो गरम मसाले डाले हैं ना, उसके अंदर और ले ली, क्या बोलते हैं आसिफ?
ऑलरेडी।
हाँ, उसके अंदर सारे मसाले हैं। तो यहाँ पे देखिए हल्का हल्का सा हमारे प्याज का कलर चेंज हो चुका है, हमारे गरम मसाले भी फ्राई हो चुके हैं। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट हम इसके अंदर भी ऐड कर देंगे। आप मेरे स्टाइल में तहारी बना के देखना। हमारे यूट्यूब पे जो है ना गाइस, सबका तहारी बनाने का अलग अलग तरीका है। जैसे कि गुलबर्गा की तहारी अलग बनती है, हैदराबाद की तहारी अलग बनती है, और जैसे कि बिहारी तहारी जो होती है वो अलग बनती है। तो तहारी बनाने का सबका अपना तरीका होता है। अदरक लहसुन डालने के बाद में हम इसे थोड़ा सा भून लेंगे। उसके बाद में हम डाल देंगे इसमें एक कटोरा मेथी की भाजी। मेथी की भाजी के सिर्फ पत्ते लेने हैं हमें, डंडी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी है। धो लेना है और धो के डायरेक्ट ऐड कर देना है। एक मुट्ठी पुदीना और एक मुट्ठी हरा धनिया और दो से तीन हरी मिर्ची भी इसमें ऐड कर देंगे। इसी के साथ में जाएगा लाल मिर्ची पाउडर एक चम्मच भर के हम इसमें भी ऐड करेंगे और आधा चम्मच हल्दी पाउडर का भी इस्तेमाल करेंगे। बरोबर ना आसिफ?
बराबर।
वाटी को अच्छी तरह से साफ करना है, वेस्ट हमें कुछ भी नहीं करना है। थोड़ा सा गरम मसाला भी हम इसके अंदर डालेंगे, यानी आधा चम्मच के लगभग गरम मसाला भी इसमें डालेंगे। अब इसमें जाएगा धनिया पाउडर, तो एक चम्मच भर के धनिया पाउडर भी जाएगा और आधा चम्मच नमक का इस्तेमाल हम करेंगे, क्योंकि पौना किलो गोश्त के लिए मैं एक किलो राइस का इस्तेमाल कर रही हूँ। मैं ना कोलम राइस में बना रही हूँ। कभी भी आप पुलाव बनाएंगे या तहारी बनाएंगे तो कोलम राइस में बनाना बहुत अच्छा लगता है। वहाँ पे मैंने इसे दो से तीन मिनट तक का भून ली। कुकर का ढक्कन खोल के गोश्त भी हमारा गल गल गया है। तो अब इस गोश्त को मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी। अब ऐड करने के बाद में इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स करूंगी। गैस को हमें हाई फ्लेम पे रखना है और कुकर के अंदर जितना भी मसाला रहेगा ना, थोड़ा सा पानी डाल के खंगाल के वो भी इसके अंदर डाल देना है। तुम्हारे भाई के साथ में मेरे इक्कीस बाईस तेईस साल है ना, तेईस साल कैसे निकल गए कुछ पता ही नहीं चला हमें, है ना। और तेईस साल में हमारी ज़िंदगी में बहुत उतार चढ़ाव भी आए, जैसे कि हम दोनों के बीच में ही, बीच में नहीं, जैसे कि हमारी ज़िंदगी को लेके, जैसे कि हमने गरीबी से लेके अमीरी तक का कैसे हमने सफ़र किए, ये सब भी हमारा बहुत ही कटिंग गया है ना, कटिंग गया बोलते हैं ना आसिफ?
हम्म। हाँ।
हाँ। तो जैसे कि चलो अल्लाह ताला ने हमारे इतने साल निकाल दिए, इसीलिए मैं बहुत ही अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहती हूँ। यहाँ पे मैंने क्या की हूँ, चावल ली थी मैंने कोलम राइस, कोलम राइस को मैंने अच्छी तरह से धो ली थी और कम से कम आधा घंटा मैंने भीगने रखी थी। मैंने एक किलो कोलम राइस का इस्तेमाल कर रही हूँ। एक किलो राइस के लिए मैं कम से कम तीन गिलास पानी डालूंगी इसके अंदर। आप अपने हिसाब से भी पानी का जजमेंट रख सकते हैं। जो हमने फिर इसके अंदर आधा चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाल दी और एक नींबू का रस इसके अंदर ऐड कर दी। नींबू का रस डालने से गाइस है ना, चावल हमारे खुले खुले और फरारे बनेंगे। इसे मैंने पाँच से छः मिनट तक का ढक के पका दी मीडियम गैस पे। उसके बाद में मैंने इसे खोल कर देखी तो इसका हल्का हल्का सा पानी सूख चुका था। तो फिर मैंने क्या की, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ली। मिक्स इसलिए किए क्योंकि इसका जो मसाला है ना वो काफ़ी ऊपर ऊपर आ जाता है। तो इसे मिक्स करके हमें नीचे ऊपर करके इसे फिर से हमें दम पे रखना है। तो अब मैं क्या करूँगी, जल्दी जल्दी मुझे पकाना था क्योंकि मेरे, मुझे घर का काम भी करना था ना, तो मैं बोली मेरा खाना जल्दी पक जाए, सब लोग खा लेंगे तो मैं बाकी का काम कर लूँगी। मैंने इसे फॉइल पेपर से कवर कर दी। अगर आपके पास में फॉइल पेपर नहीं है तो आप ऐसे भी ढक के इसे पका सकते। फॉइल पेपर से कवर करके मैंने इसे कम से कम पाँच मिनट तक का एकदम स्लो गैस पे पकाई तो हमारा चावल बनकर यानी हमारी तहारी बनकर रेडी हो गई। माशाअल्लाह हम लोगों ने इसे गर्मा गर्म कुचुम्बर के साथ में खाया यानी रायते के साथ में। देखिए हमारे चावल कितने खुले खुले और फरारे बनकर रेडी हुए। तहारी बनाना बहुत ही आसान है और बहुत सिंपल रेसिपी आप लोग आराम से बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पर इसे खाकर भी आप लोगों को बताऊंगी। नहीं, मैं नहीं खाने वाली हूँ, मैं खिलाने वाली हूँ मेरे अशरफ को। मेरे अशरफ को जो है ना तहारी बहुत पसंद है। तो आज जुम्मा भी था मेरी तरफ से और मेरी फैमिली की तरफ से आप सबको जुम्मा मुबारक। बिस्मिल्लाह बोल के मैंने अशरफ को खिलाई तो अशरफ तो बहुत खुश हो गया। और पूरा खाना खाने के बाद में ना तुम्हारे भाई ने और अशरफ ने मेरे हाथों को चूमे, बोले कितनी अच्छी तहारी बनाई अम्मी, है ना।
हाँ।
तो यहाँ पे हमारा काम खत्म हो गया। तो इसके बाद में मैं जाती हूँ मेरे बैकरूम में। तो खाना तो मैंने मस्त एकदम दबा के खा ली थी, पेट एकदम भर गया था और मेरा दिल बिल्कुल भी कबाड़ साफ करने के लिए हो रहा नहीं था। मैं बोल रही थी थोड़ा मैं सो जाती हूँ, मगर मैंने हिम्मत दिखाई। मैं बोली हिम्मत है मर्दा और मर्दा ते खुदा, क्या बोलते आसिफ, बराबर ना?
हाँ, हिम्मत मर्दा तो मदद खुदा।
हाँ बराबर। मुझे इतना बोलना नहीं आता, फिर भी कोशिश कर रही हूँ, आप लोग हंस लेना थोड़ा सा ये डायलॉग के ऊपर मेरे। तो यहाँ पे सारे कपड़े तुम्हारे भाई ने निकाल के रख चुके थे और मैं आके यहाँ पर देख रही थी और मैं चेक कर रही थी कि तुम्हारे भाई बरोबर पोंछ रहे क्या नहीं पोंछ रहे। हाँ, घर की जब साफ सफाई होती है ना तो मैं और तुम्हारे भाई मिलकर ही ज़्यादा काम करते। मैं बच्चे लोगों को काम नहीं लगाती हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मेरे बच्चे काम करे करके, है ना, है ना आसिफ?
हाँ।
कोई भी माँ बाप ये नहीं चाहेंगे कि हमारे बच्चे हमारे घर का काम करें। मेरे बच्चे जो दूसरा काम करते हैं ना वही हमारे लिए बहुत है। पढ़ाई लिखाई करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, बस यही हमारे लिए बहुत है। हमारे बच्चे काम नहीं करेंगे तो हमें चलेगा, है ना आसिफ?
बराबर।
तो यहाँ पर <clears throat> हम दोनों ने मिलके मस्त एकदम कबाट के, के कपड़े सारे निकाल दिए, कबाट को अच्छी तरह से पोंछ लिए। उसके बाद में पहनने के कपड़े अलग और नहीं पहनने के कपड़े अलग।
सबसे ज़्यादा कपड़े अम्मी के ही निकले।
मेरे कपड़े निकलेंगे ना बेटा, मेरे को तो प्रमोशन करती हूँ तो कपड़े फ्री में मिल जाते हैं ना।
हाँ सबसे ज़्यादा कपड़े अम्मी के निकले।
तो हाँ तो मेरे कपड़े मैं निकाल दी, जो मुझे नहीं आते सारे कपड़े निकाल दी मैंने, और उसके बाद में जो मुझे आते हैं वो कपड़े मैंने रखी, और मेरे कपड़े इतने लूज लूज हो गए कि क्या पूछो ही मत, क्या मैं जब जब पहन पहन के देख रही थी तो इतने ढिल्ले ढिल्ले थे क्या पूछो, मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि मेरे कपड़े इतने लूज हो गए करके ना। तो फिर उसके बाद में हाँ हम लोग का पहले वाला घर था तो एक कबाट को साफ करने के लिए मुझे आधा दिन जाता था, फिर दूसरे कबाट को, बच्चे लोग के कबाट को मैं दूसरे दिन लेती थी। मगर इस टाइम पे ऐसा हुआ ना, क्या एक ही कबाट में मैंने एक साइड में हमारे कपड़े रखी हूँ और एक साइड में मेरे बच्चे लोग के कपड़े रखी हूँ, है ना। तो मैंने क्या की, क्या दोनों कबाट एक ही साथ में साफ हो गए।
बराबर।
कबाट एक ही है मगर दोनों चीज़ों को मैंने एक ही साथ में साफ कर ली।
तो
और बहुत कंफ्यूजन था गाइस, इतना कंफ्यूजन था ये घर साफ करने के लिए क्या मेरा दिमाग बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था। उतने में अशरफ आया तो अशरफ को मैंने बोली भाई तेरे कौन से पहनने के हैं और कौन से नहीं पहनने के वो निकाल दे। सबसे ज़्यादा कपड़े अगर घर में निकलते हैं जिसके नहीं पहनने के तो मेरे और अशरफ के, ये दो जन के, क्योंकि हम लोग दोनों कपड़े ज़्यादा निकालते भी है और ज़्यादा हम लोग खरीदते भी है। तुम्हारे भाई और आसिफ सबसे कम कपड़े खरीदते हैं और सबसे कम कपड़े ये लोग निकालते हैं, है ना। और हाँ, मेरे जितने भी कपड़े मैं निकाली हूँ, कम से कम दो जम्बू भर के मेरे कपड़े निकले, तो वो मैं इधर उधर किधर भी फेंकती नहीं हूँ, मैं दे देती हूँ। जो लोग मेरे कपड़े पहनते हैं मैं उन लोगों को देती हूँ। और क्योंकि मेरे कपड़े माशाल्लाह बहुत अच्छे भी होते हैं और मैं एक से दो दो बार ही पहनी रहती हूँ, है ना। और उसके बाद में जो मुझे हमारे पलंग के अंदर का सामान रखना था वो भी मैंने निकाल दी, और जो मुझे कोट माले पे रखना था वो भी मैंने निकाल दी।
बराबर।
तो जैसे कि मैं ये बोल रही थी कि इतना कंफ्यूजन हो गया था ना घर साफ करने के,
कि पहली बार साफ कर रहे थे ना, नया घर है ना तो समझ में नहीं आ रहा था किधर से स्टार्ट करे, खत्म किधर किधर करे।
नया घर समझ में स्टार्ट किधर से करे और खत्म किधर से करे, कुछ समझ में तो बैठ रही नहीं है।
कि पहले वाला घर पे अपन को आदत थी कि ऐसा स्टार्ट करने का।
आदत हो गई। अब वो इतने साल दस साल उसमें रही है तो पता चल गया था ना।
हाँ।
फिर भी हम लोगों ने थोड़ा हाँ हाँ कबाड़ साफ करते करते तुम्हारे मे, मेरी और तुम्हारे भाई की नोक झोंक तो हो ही गई, क्योंकि कपड़ा रखने के ऊपर से तुम्हारे भाई मेरे को, मैं बोल रही थी नहीं ऐसा रखो, तुम्हारे भाई बोल रहे थे ऐसा रखो। इसमें क्या ना थोड़ी बहुत हम लोग की नोक झोंक हो ही जाती है। वो तो घर की जब साफ सफाई में निकालती हूँ ना, अब मेरा कैसा काम है, मुझे चाहिए एकदम साफ सफाई और एकदम नीट सिस्टमेटिक काम चाहिए, बिल्कुल भी एक चीज इधर की उधर नहीं होनी चाहिए, चाहे वो कपड़े रहने दो चाहे वो बाल की कंघी रहने दो।
एकदम सिस्टमेटिक।
और तुम्हारे भाई का हिसाब कैसा है कि झटपट से कर भाई हटा, क्या तू लेके बैठी रहती है, इसके ऊपर हो जाती है तुम्हारे भाई की और मेरी हुज्जत मारी, है ना। हुज्जत मारी होना तो कंफर्म है।
कंफर्म ही है वो घर साफ करने के टाइम।
आसिफ ना दो से तीन बार ऊपर आके देखा, तुम लोग कहीं लड़ रहे तो नहीं है, तुम लोग कहीं लड़ रहे तो नहीं, बोले नहीं लड़ रहे, अभी तक का तो गाड़ी सही चल रही है। पूरे कपड़े हो जाने के बाद में मैं कपड़ों के अंदर रखती हूँ कबाट के अंदर कापूर की गोली। ये मेरी बहुत पुरानी आदत है, कई सालों से, जब से मैंने अपने घर को बसाई हूँ, जब से मैंने घर संसार करने लगी हूँ, जब से मुझे कपड़ों में कापूर की गोली रखने की आदत है।
क्या होता है इससे?
चाहे इससे जो है ना काकरोच वगैरह नहीं होते, मूँगी वगैरह नहीं आती है, कपड़ों में खुशबू अच्छी आती है। तो एक तरफ मैंने अपने डेली पहनने के कपड़े, एक तरफ मैंने बाहर आने जाने के कपड़े, एक जगह मैंने लखनवी कुर्ती, एक जगह मैंने अपनी जीन्स, एक जगह अपने टी शर्ट, एक जगह अपनी पैंट, एक जगह अपनी लेगिंग्स, एक जगह अपनी मैक्सी, एक जगह अपने दुपट्टे रख दी। एक जगह तुम्हारे भाई के सारे कपड़े आ गए, एक जगह टावेल आ गए, उसके बाद में एक जगह अशरफ के कपड़े, एक जगह आसिफ के कपड़े, आसिफ इन लोग के कुर्ते पैजामे, अशरफ इन लोग के कुर्ते पैजामे, सारा कबाट हमारा हो गया एकदम मस्त, एकदम साफ। ये साइड का कॉर्नर पूरा खाली है, इधर पे मैंने कुछ भी सामान नहीं रखी। एक जगह मैंने रख दी चद्दर, पर्दे और एक साइड में मैंने अपने पूरे पर्स का कलेक्शन बना डाली, यानी मेरे पूरे पर्स मैंने उधर रख दी। अभी जो भी बचा कुचा काम है वो हम बाकी का दूसरे दिन करेंगे, क्योंकि यही काम करते करते हमें बज गए थे रात के साढ़े ग्यारह और हम लोगों ने खाना नहीं खाए थे। जो खाना खा के हम ऊपर चढ़े थे तो फिर हम लोग दोपहर में कम से कम तीन बजे खाना खा के चढ़े थे, तो साढ़े ग्यारह बारह बजे तक हम लोग काम कर रहे थे। उसके बाद में जो भी कपड़े नहीं पहनने के थे जो मैंने निकाल के रखी थी, वो सारों कपड़ों को मैंने एक दो जम्बू बना के रख ली। एक जम्बू मैं हमारी मौसी को दे देती हूँ, जो हमारी मौसी है वो जैसे कि मेरी डेली की मैक्सी है वो सब वो पहन लेते। उसके बाद में रात को बारह साढ़े बारह बजे बच्चे लोगों ने केक लाए, तो हम लोगों ने मिलके केक को कटिंग की है ना।
हाँ।
जब केक कटिंग किए तो हम लोगों को बहुत खुशी हुई और हम दोनों की हालत देखिए काम कर करके क्या हो गई है ना। तो चलिए गाइस, कैसा लगा आप लोगों को हमारा ये ब्लॉग मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। दुआओं में हमेशा हम सबको याद रखना और हमें बहुत सारी बधाई देना शादी शादी की सालगिरह की। अल्लाह हाफिज़।